स्वागत है दोस्तों चत्तीजगर लेटिस्ट न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई हैं। चत्तीजगर में अगले साल 422 नए स्वामी आत्मानंद स्कूल, इन में 252 सरगुजा बस्तर संभाग में दंतेवाडा के सभी स्कूल बदलेंगे। स्वतंत्रता दिवसपर सी एम की घोशना, मुख्यमंत्री भूपेश बगहल ने स्वतंत्रता दिवसपर आगामी शिक्षा सत्र के पूर्व प्रदेश के 422 स्कूलों में स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्याले योजना लागू किये जाने की घोशना की है। इसमें से 252 स्कूल बस्तर एवं सर्गुजा संभाग में होंगे। उन्होंने कहा कि स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्याले योजनात से स्कूली शिक्षा के क्षेत्र में एक नई क्रांती आई है। मुख्यमंत्री सोमवार को स्वतंतरता दिवसपर्ध वजारोहन के बाद जनता के नाम संदेश दे रहे थे। ट्राइपूर पुलिस ग्राउंड में हुए समारोह में मुख्यमंत्री ने कहा कि पिछले वर्ष हमने 51 स्कूलों से यह योजना प्रारंब की थी, जो अब बढ़कर 289 स्कूलों तक पहुँच चुकी है। इनमें से 32 स्कूल हिंदी माध्यम के हैं और 247 स्कूलों में हिंदी के साथ अंग्रेजी माध्यम में भी शिक्षा दी जा रही है। इस वर्ष 2,52,600 बच्चों ने इन स्कूलों में प्रवेश लिया है, जिसमें 1,03,000 बच्चे अंग्रेजी माध्यम तथा 1,49,600 बच्चे हिंदी माध्यम के हैं। योजना की सफलता को देखते हुए हमने निर्नय लिया है कि अधिक से अधिक स्कूलों को इस योजना के अंतरगत लाया जाएगा। दंते वाड़ा जिले के शत प्रतिशत शासकिया हाई एवं हाई सेकंडरी स्कूलों को स्वामी आत्मानन स्कूलों में बदला जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा अपना वादा निभाते हुए हमने नवा रायपूर में अंतराष्ट्रिय स्तर का बोर्डिंग स्कूल स्थापित करने की प्रक्रिया भी प्रारंब कर दी है। मुख्यमंत्री ने कहा बच्चों को उनकी मात्र भाषा में ही प्रारंबिक शिक्षा प्रदान करने के लिए हमने हिंदी के अलावा 16 स्थानिय भाषाओं में तथा 4 पडोसी राज्यों की भाषाओं में पाथ्य पुस्तके प्रकाशित कराई है। निशुल्क पाथ्य पुस्तक योजना के तहर पहली कक्षा से 10 वी कक्षा तक सभी शासकिय अशासकिय स्कूलों तथा 8 वी कक्षा तक मदर्सों के बच्चों को लगभग 52 लाग पाथ्य पुस्तके प्रदान की जा रही है। नवी कक्षा में पढ़ने वाली 155,000 चात्राओं को इस वर्ष निशुल्क साइकल देने का लक्षे रखा गया है। मुख्यमंत्री ने कहा शिक्षा के क्षेत्र में हमने सुधार के स्थाई उपाई किये हैं। इसके तहर पहले चरण में 14,000 से अधिक शिक्षकों की स्थाई भरती का कारेश शुरू किया गया। यह काम अब अंतिम चरण में है। इसके अतिरिक 10,000 शिक्षकों की भरती की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है।